हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका यूट्यूब चैनल IndiaOldDays में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम महावीर स्वामी के जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे। तो मैं आपको बता देती हूँ कि इनसे पहले वाले वीडियो में हमने बौद्ध धर्म से संबंधित जानकारी प्राप्त कर ली है, तो आप पढ़ते रहें। देखिए फ्रेंड्स, महावीर स्वामी का जन्म वैशाली के निकट कुंडग्राम के ज्ञातृक कुल के प्रधान सिद्धार्थ के यहाँ पर 540 ईसा पूर्व में हुआ था। ठीक है, तो कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि जो ये सिद्धार्थ थे महावीर स्वामी के पिता, ये कौन से कुल से थे? ज्ञातृक कुल से थे। और महावीर स्वामी की माता का नाम त्रिशला था, ये लिच्छवी राजकुमारी थी। महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा था। जैन धर्म में 24 तीर्थंकर हुए हैं, जिनमें से महावीर स्वामी 24वें तीर्थंकर थे। महावीर स्वामी जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक थे। इनका नाम, इनका जो वास्तविक नाम है वह वर्द्धमान था तथा महावीर स्वामी का जो गोत्र है वह कश्यप था। वर्द्धमान के बड़े भाई का नाम नंदिवर्धन था, इनकी बहन का नाम सुदर्शना था और महावीर स्वामी के एक बेटी भी थी जिनका नाम अयोध्या था और इनकी बेटी को प्रियदर्शना के नाम से भी जाना जाता है। प्रियदर्शना का विवाह है जामाली से हुआ था और जामाली महावीर स्वामी के प्रथम शिष्य थे। तो ये प्रश्न भी कई बार पूछ लेते हैं कि महावीर स्वामी का पहले पहला शिष्य कौन था। तीस वर्ष की आयु में गृह त्याग कर बारह वर्ष की कठोर तपस्या में संलग्न रहने के बाद बयालीस वर्ष की आयु में महावीर स्वामी को जुम्बिये ग्राम के निकट रिजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे कैवल्य प्राप्त हुआ था। अब जो कैवल्य है ये क्या था? मतलब सर्वोच्च ज्ञान। ये प्रश्न भी कई बार पूछ लेते हैं कि भाई महावीर स्वामी को जो ज्ञान प्राप्त हुआ था उसे क्या कहा गया है? कैवल्य। कैवल्य प्राप्त हो जाने के बाद महावीर स्वामी को केवलिन जिन अर्थात विजेता अर्ह अर्थात योग्य निर्ग्रंथ निग्रंथ अर्थात बंधन रहित भी कहा गया। वर्द्धमान के माता पिता तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के अनुयायी थे। यही वर्द्धमान आगे चलकर महावीर स्वामी कहलाए। तो महावीर स्वामी है, इन्होंने क्या करा, जो पार्श्वनाथ के पहले के चार महाव्रत थे, कौन से? सत्य, अहिंसा, अचौर्य और अपरिग्रह। इनमें पांचवा ब्रह्मचर्य नामक महाव्रत जोड़ा था और पंच महाव्रत रूपी धर्म इन्होंने चलाया था।
महावीर स्वामी को अहिंसा का पुजारी कहा जाता है। उनका जीवन त्याग और तपस्या से ओतप्रोत था। हिंसा, पशु बलि, जाति पाति के भेदभाव जिस युग में बढ़ गए, उसी युग में पैदा हुए महावीर स्वामी तथा महात्मा बुद्ध दोनों ने इन कुरीतियों के विरुद्ध आवाज़ उठाई थी। दोनों ने अहिंसा का भरपूर विकास किया था। देखिए फ्रेंड्स, महात्मा बुद्ध के बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं, तो आपको हमारे वीडियोस देखने चाहिए महात्मा बुद्ध के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए। तो चलिए आगे, महावीर स्वामी की मृत्यु पावा में बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुई थी। ठीक है, बौद्ध साहित्य में महावीर स्वामी को निगण्ठ नाथपुत्त कहा गया है। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछते हैं कि भाई निगंठ नाथ पुत्र किसे कहा गया है? महावीर स्वामी को। और कहाँ पे कहा गया है? बौद्ध धर्म, बौद्ध साहित्य में। ठीक है, तो धन्यवाद दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में महावीर स्वामी के जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करी और आगे आगे हम जैन धर्म से संबंधित और भी आपको जानकारी प्रदान करेंगे। तो आगे के वीडियोस देखते रहें और इसी प्रकार बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पर। Facebook पे आप हमें लाइक और शेयर करें, Twitter पे आप हमें फॉलो करें तथा हमारी नवीनतम पोस्ट प्राप्त करने के लिए आप हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल पे से जुड़ें।